चंद कदम चलने पर ही सांस फूल जाना, प्लेन की सीट पर भी पूरा फिटना आना, छे छे बर्गर एक साथ खा जाना और 140 कीलो के भारी भरकम सरीर के साथ खुश रहना क्या आप यकीन कर सकते हैं कि मातर 22 साल के उमर में कोई इतना जादा हेल्डी कैसे हो सकता है, लेकिन आखिर वो इनसान एक हीरो कैसे बन सकता है नमस्कार आप देख रहे हैं इग्नीटो लाइफस्टाइल और मैं हूँ कृति राज हम अकसर देखते हैं कि बॉलिवूट के अक्टर और अक्टरसेस फिट रहने की पूरी कोशिश करते हैं वो हमेशा यही दिखाते हैं कि वो बिल्कुल पॉफेक्ट है लेकिन आज हम जिस अक्टर की बात कर रहे हैं उनकी जर्णी ऐसे पॉफेक्शन के साथ साथ नहीं हुई थी जी हाँ हम बात कर रहे हैं एक डाशिंग पस्टनालिटी की और अपने आक्टिंग से सब को दिवाना बनाने देवाले अरजन कपूर के बारे में अरजन कपूर आज एक बहुत ही डाशिंग पस्टनालिटी है लेकिन क्या आपको पता है कि वो हमेशा ऐसे बिलकुल नहीं थे जी हाँ एक समय ऐसा भी था जब अरजन कपूर 140 केजी के हुआ करते थे लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर जरूर टिक कर ले मलाइका अडोडा जैसी एक सेक्सी और फिट अक्टरिस को डेट करने वाले अरजुन कपूर आज इतने फिट हैं कि हर लड़की उनकी दिवानी है लेकिन वो एक समय पर इतने जादा हेल्दी थे कि कोई उन्हें पहचानता भी नहीं था लेकिन सल्मान खान के मोटिवेशन के बाद उन्होंने अपने मन में ठान दिया कि वो एक बहुत फिट आक्टर बनेंगे और लोगों के सामने अपने आपको प्रूफ करेंगे इसके लिए उन्होंने बहुत मेहनत की और उन्होंने करीब 3 सालों तक अपने फिटनेस पे काम किया जिसके बाद वो आज एक बहुत अच्छे उभरते वे स्टार के रूप में सब के सामने आये है तो आईए जानते हैं उनके डायेट और उनके फिटनेस के बारे में किया उन्होंने किस तरीके से अपने आप को इतना फिट किया बात करें अरजुन के डायेट की तो पहले अरजुन खाने पे बिल्कुल कंट्रोल नहीं रखते थे वो एक साथ कई बर्गर खा लेते थे वो प्लेन में भी फिट नहीं आते थे इसलिए उन्हें बिजनस क्लास में जाना पड़ता था लेकिन सल्मान खान के मोटिवेशन के बाद वो बिल्कुल फिट हो चुके है अरजुन कपूर का मानना है कि अगर हम कोशिश करे तो हम अपने आप को बिल्कुली फिट एन फाइन कर सकते हैं बात करें उनकी डायेट की तो वो दिन की सुरवात यानि ब्रेकफास में टोस्ट और 4-6 अंडे का सफेद भाग लेना पसंद करते हैं लंच में वो गेहू या बाजरी की रोटी, सब्दी दाल और चिकन खाना पसंद करते हैं वहीं उनकी डिनर में वो मचली वच चिकन के साथ चावल खाना पसंद करते हैं वहीं बात करें उनके workout की तो अरजुन का पूर workout के बाद protein shake लेते हैं और मीठे से बिलकुल दूर रहते हैं वहीं उनके physical activities में weight training, cardio exercise, circuit training, crossfit training, bench press, squat, deadlift और pull up जैसे workout शामिल होते हैं जिसके मदद से वो आज इतने जादा fit हो चुके हैं तो ये थी अरजुन की diet और fitness routine कि आखिर उनोंने किस तरीके से अपने आप को इतना fit किया इसके अलावा अरजुन कापूर ने social media पर एक बार एक post किया था जिसमें उनोंने अपने before और after practice लगाये थे अरजुन कापूर को बहुत मेहनत करना पड़ा बहुत लोगों ने उन्हें ट्रोल भी किया लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और आज उन्होंने प्रूफ कर दिया कि वो कितने अच्छे और कितने dashing personality हैं और एक बहुत अच्छे actor भी है I hope कि आपको इससे बहुत motivation मिला होगा और आप भी जरूर चाहेंगे कि आप भी अरजुन कापूर की तरह अपने आपको fit कर सके तो अगर देड किस बात की जल्दी से आप भी ऐसे तरीके से ट्रेनी करना सुरू कर दीजे ताकि आप भी अरजुन कापूर की तरह एक fit इंसान बन सके इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को like और शेर करना बिल्कुल न भूले और हमारी चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रू किक कर दे तक कि आपको मिलती रहे ऐसे ही fitness वीडियो सबसे पहले